सुप्रभात बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक हिंदी के पाठ 19 का अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है मुहावरे और लोकोक्तियाँ। तो चलिए पाठ को शुरू करते हैं और जानते हैं कि ये क्या होते हैं और इनका प्रयोग हम वाक्यों में किस प्रकार से करते हैं। पाठ 19 मुहावरे और लोकोक्तियाँ। मुहावरे। तो बच्चों, इस पाठ में हम मुहावरे और लोकोक्तियों के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले पढ़ते हैं ये मुहावरे क्या होते हैं। जो वाक्यांश शाब्दिक अर्थ का बोध न कराकर एक विशेष अर्थ का बोध कराता है, उसे मुहावरा कहते हैं। मुहावरा वाक्य में ही प्रयोग हो सकता है, इनका प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं हो सकता। मुहावरों के प्रयोग से भाषा आकर्षक और प्रभावशाली बन जाती है। तो मुहावरों को वाक्यांश कहा जाता है। ये वाक्यांश होते हैं जो कि अपने शाब्दिक अर्थ को, यानी कि जो इनके शब्दों का अर्थ है, उसको अर्थ को नहीं बताते, बल्कि एक विशेष अर्थ को बताते हैं। अगर हम मुहावरों का प्रयोग अपनी भाषा के अंतर्गत करते हैं, अपने वाक्यों के अंतर्गत करते हैं, तो इससे हमारी भाषा पढ़ने में और लिखने में बहुत ही सुंदर लगती है, आकर्षक हो जाती है। ये भाषा की सुंदरता को बढ़ाने का कार्य करते हैं। साथ ही साथ मुहावरों में एक बात और होती है कि इनका प्रयोग हम स्वतंत्र रूप से नहीं कर सकते, ये केवल वाक्यों के अंतर्गत ही प्रयोग किए जाते हैं। तो नीचे पढ़ते हैं मुहावरों के अर्थ और उनके प्रयोग को देखते हैं। अब हम पहला है प्रमुख मुहावरे, उनके अर्थ और प्रयोग। सबसे पहला मुहावरा है हाथ पांव फूलना, जिसका अर्थ है घबरा जाना। इसमें हाथ पांव यानी ये नहीं है कि हमारे हाथ पांव फूल गए हैं, मोटे हो गए हैं, उन पर सूजन आ गई है, इसका अर्थ है घबरा जाना। वाक्य प्रयोग, अचानक शेर को सामने देखकर कार चालक के हाथ पांव फूल गए। नेक्स्ट है अपना उल्लू सीधा करना, अपना स्वार्थ सिद्ध करना। वाक्य प्रयोग, कुछ लोग अपना उल्लू सीधा करने के लिए मित्रता का दिखावा करते हैं। तो हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से अपने शब्दों का अर्थ नहीं दे रहे मुहावरे, ये एक अपना अलग विशेष अर्थ बता रहे हैं। नेक्स्ट है आंखों में धूल झोंकना, धोखा देना। वाक्य प्रयोग, कानून की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश कभी नहीं करनी चाहिए। आंखें खुलना, सच्चाई का पता चलना। वाक्य प्रयोग है सब कुछ गंवाने के बाद आंख खुली भी तो क्या लाभ। आंखों का तारा बहुत प्यारा। वाक्य प्रयोग, अंकुर अपनी माता पिता की आंखों का तारा है। नेक्स्ट है अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारना, स्वयं अपनी हानि करना। वाक्य प्रयोग है इसका, जो बालक मेहनत से पढ़ाई नहीं करता वह अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारता है। आकाश पताल एक करना, बहुत परिश्रम करना। वाक्य प्रयोग है इसका, परीक्षा में प्रथम आने के लिए हर्ष ने आकाश पताल एक कर दिए। नेक्स्ट है ईद का चांद होना, बहुत दिनों बाद दिखाई देना, वाक्य प्रयोग, जब से तुम मेरठ गए हो, ईद का चाँद हो गए हो। नेक्स्ट है, गाल बजाना, व्यर्थ की बातें करना। इसका प्रयोग कुछ लोग काम तो करते नहीं, बेकार गाल बजाते रहते हैं। घोड़े बेचकर सोना, निश्चिंत होना, वाक्य प्रयोग है, बेटे की शादी करने के बाद राघव जी घोड़े बेचकर सो रहे हैं। कलेजा ठंडा होना, शांति मिलना। वाक्य प्रयोग अपनी पुत्री को सकुशल देखकर माता पिता का कलेजा ठंडा हो गया। नेक्स्ट है, खून पसीना एक करना, बहुत परिश्रम करना। वाक्य प्रयोग अपने परिवार का पेट भरने के लिए मजदूरों को खून पसीना एक करना पड़ता है। तो ये थे हम, हमारे मुहावरे जिनके हमने अर्थ को जाना, जो कि एक विशेष अर्थ है। तो अब हम पढ़ लेते हैं लोकोक्तियाँ। लोकोक्तियाँ, लोकोक्ति, लोक जमा उक्ति का अर्थ है आम लोगों में प्रचलित उक्तियाँ, कथन। लोकोक्ति का प्रयोग विशेष और व्यापक अर्थ में होता है। ये जनसाधारण के अनुभवों, किसी कहानी, घटना अथवा तथ्य पर आधारित होती हैं। ये प्राय स्वतंत्र वाक्यों की भांति प्रयुक्त होती हैं। लोकोक्ति को कहावत या जनश्रुति भी कहते हैं। जैसे काला अक्षर भैंस बराबर, इसका शाब्दिक अर्थ से भिन्न विशेष अर्थ है अनपढ़ होना। लोकोक्ति दो शब्दों से मिलकर बना है, लोक और उक्ति, जिसका अगर हम अर्थ निकाले तो यह है कि आम लोगों के द्वारा कहे गए कथन, कही गई बातें, कहे गए वाक्य। लोकोक्ति का जब भी हम प्रयोग करते हैं तो इनका जो प्रयोग होता है एक विशेष और बड़े अर्थ में इनका प्रयोग होता है। ये छोटी सी वाक्य होते हैं, छोटे छोटे वाक्य होते हैं, लेकिन एक अपने बहुत बड़े अर्थ को प्रकट करते हैं। और ये ज्यादातर जो जनसाधारण लोगों के द्वारा कही गई बातें होती हैं, उनके अनुभव होते हैं, किसी कहानी, किसी घटना अथवा तथ्य पर आधारित होती है। और इनका प्रयोग हम स्वतंत्र रूप से भी कर सकते हैं, जैसे कि मुहावरों का नहीं कर सकते लेकिन लोकोक्तियों का कर सकते हैं। इनको जनश्रुति भी कहा जाता है और कहावत भी कहा जाता है। जैसे उदाहरण है काला अक्षर भैंस बराबर, काला अक्षर भैंस बराबर, तो हम इसका शाब्दिक अर्थ नहीं देखेंगे, इसका विशेष अर्थ है अनपढ़ होना। तो नीचे बहुत सारी लोकोक्तियाँ दी गई हैं और उनके अर्थ और वाक्य प्रयोग दिखाए गए हैं। तो चलिए पढ़ते हैं प्रमुख लोकोक्तियाँ, उनके अर्थ और वाक्य प्रयोग। खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, एक का प्रभाव दूसरे पर भी पड़ता है। वाक्य प्रयोग, अगर आप ईमानदारी और सच्चाई के रास्ते पर चलते हैं तो आपके बच्चे भी आपका अनुकरण करेंगे। यह बात बिल्कुल सच है कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है। चोर की दाढ़ी में तिनका, अपने दोष या अपराध के कारण स्वयं डरना।
वाक्य प्रयोग, दीपा का हार चोरी हो गया तो नौकर बिना कुछ कहे ही अपनी सफ़ाई देने लगा। उसके हाव भाव देखकर दीपा समझ गई कि चोर की दाढ़ी में तिनका है। नेक्स्ट है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, शक्तिशाली की जीत होती है। वाक्य प्रयोग, यद्यपि कानून की दृष्टि में आज सब बराबर हैं, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में कई जगहों पर अब भी जिसकी लाठी उसकी भैंस वाली बात है। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, दोषी का निर्दोष पर अकड़ना। तो इसका वाक्य प्रयोग है, एक तो तुमने मेरी पुस्तक फाड़ दी, उस पर दोष भी मुझे ही दे रहे हो, यह तो वही बात हुई कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। ऊँची दुकान फीका पकवान, केवल बाहरी दिखावा करना। वाक्य प्रयोग, इस कवि का नाम तो बहुत सुना था, लेकिन कविता सुनकर मज़ा नहीं आया, किसी ने सच कहा है, ऊँची दुकान फीका पकवान। नेक्स्ट है, एक अनार सौ बीमार, एक वस्तु के कई दावेदार। वाक्य प्रयोग है इसका, हमारे कार्यालय में एक पद खाली हुआ है, लेकिन उसके लिए कई लोगों की सिफारिशें आ गई, इसे कहते हैं एक अनार सौ बीमार। तो हम सारी लोकोक्तियों में क्या देख पा रहे हैं कि ये अपने शाब्दिक अर्थ को बिल्कुल स्पष्ट नहीं कर रही हैं, ये तो कुछ अलग ही अर्थ बता रही है, कुछ विशेष अर्थ दे रही हैं। तभी तो इनके प्रयोग से हमारी भाषा में एक चमत्कार आ जाता है, हमारी भाषा बहुत सुंदर और आकर्षक हो जाती है। नेक्स्ट, काठ की हांडी एक बार ही चढ़ती है, धोखा एक बार ही कारागर होता है। वाक्य प्रयोग, तुम पहले झूठ बोलकर काफी पैसा मुझसे ले चुके हो, अब मैं तुम्हारी बात का विश्वास नहीं करूँगा, याद रखो काठ की हांडी एक बार ही चढ़ती है। नेक्स्ट है, थोता चना बाजे घना, सार कम दिखावा अधिक, इसका अर्थ है। और वाक्य प्रयोग, दीपक ने कंप्यूटर चलाना क्या सीख लिया, सबको दिखाता फिरता है, मानो उससे अधिक कंप्यूटर की समझ किसी को न हो। किसी ने ठीक ही कहा है, थोता चना बाजे घना। अब यहाँ पर बच्चों कुछ और लोकोक्तियाँ दी गई हैं और उनके अर्थ दिए गए हैं, तो चलिए इनको भी पढ़ लेते हैं। यहाँ पर दो कॉलम है, पहले में लोकोक्ति और दूसरे में उसके अर्थ लिखे हैं। तो घर का भेद लंका ढाए, आपस की फूट से हानि होती है। चमड़ी जाए पर दमड़ी न आए, महाकंजूस, चोर चोर मौसेरे भाई, बुरे लोग आपस में सहयोगी बन जाते हैं। जान बची तो लाखों पाए, जान बचने से बड़ा कोई लाभ नहीं है। तू डाल डाल में पात पात, एक से बढ़कर एक। दीवारों के भी कान होते हैं, गुप्त बात कभी छिप नहीं सकती। नेक्स्ट है, दूध का चला जला छाछ भी फूक कर पीता है, धोखा खाकर आदमी सावधान हो जाता है। नाच न जाने आँगन टेढ़ा, अपना दोष दूसरों के सिर मंडना।
मुँह में राम, बगल में छुरी, दिखावे की मित्रता, अंधे के आगे रोए, अपने नैना खोए, अहंकारी से फरियाद करना। आगे है, अंधे के हाथ बटेर लगना, मात्र संयोग से सफलता पाना, अधजली गगरी छलकत जाए, ओछा आदमी इतराता है। आगे कुआ पीछे खाई, दोनों ओर से मुसीबत। आसमान से गिरा खजूर में अटका, एक के बाद एक रुकावट। नेक्स्ट है, न ऊधो का लेना न माधो का देना, सबसे अलग रहना। एक पंथ दो काज, एक साधन से दो काम बन जाना। तो हमने यहाँ पर देखी कितनी सारी लोकोक्तियां लिखी हुई हैं और साथ में उनके अर्थ लिखे हुए हैं। कोशिश करेंगे कि आप इन्हें याद कर लें। नेक्स्ट है, अब बताइए। अब हम बच्चों पाठ का अभ्यास कार्य कर लेते हैं, जो कि है अब बताइए में से पहला प्रश्न पढ़ते हैं और उसे करने की कोशिश करते हैं। निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ लिखकर अपने वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो सबसे पहले आंखों का तारा, जिसका अर्थ होता है बहुत बहुत प्यारा। और वाक्य प्रयोग, मोहन अपनी माँ की आंखों का आंखों का तारा है। नेक्स्ट है ईद का चांद होना। ईद का चांद होना बहुत समय बाद, बहुत समय बाद दिखाई, बहुत समय बाद दिखाई देना। तो इसका बनाएंगे राम को देखकर श्याम बोला, भाई तुम तो ईद का चांद, तुम तो ईद का चांद तुम तो ईद का चाँद हो गए। तो बच्चों आगे भी और मुहावरे दिए गए हैं जिनके अर्थ लिखने हैं और वाक्य प्रयोग करने हैं। तो मैंने आपको दो करके दिखाए हैं, वैसे ही आप और भी कर लेंगे। सबसे पहले उनके अर्थ लिखेंगे और फिर उनके वाक्य प्रयोग कर लेंगे। तो यहाँ पर नंबर तीन है खून पसीना एक करना, देखिए हाथ बटे लगना। नंबर चार नाच न जाने आँगन टेढ़ा, खून पसीना एक करना और चिकना घड़ा। ये आप कर लेंगे, ठीक है। अब है नेक्स्ट है हमारा जो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित लोकोक्तियों के अर्थ लिखकर अब अपने वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पर लोकोक्तियां दी गई हैं जिनके हमें अर्थ लिखने हैं और वाक्यों में प्रयोग करने हैं। तो चलिए करते हैं। तो पहली वाली लोकोक्ति पढ़ते हैं और उसका अर्थ लिखते हैं और फिर वाक्य प्रयोग कर लेते हैं। मन चंगा तो कठौती में गंगा। इसका अर्थ है बच्चों, मन साफ होने पर, साफ होने पर हर कार्य कार्य अच्छा होता है। और वाक्य प्रयोग करते हैं इसका, मोहन हर कार्य ईमानदारी ईमानदारी से करता है। है, इसलिए सब उसकी तारीफ तारीफ करते हैं। सही कहा है, सही कहा गया है, सही कहा गया है। मन चंगा तो कठौती में गंगा। नेक्स्ट है नाच न जाने आँगन टेढ़ा। तो इसका अर्थ होता है अपना दोष, अपना दोष दूसरों पर पर मंडना।
मंडना। अर्थात हम कह सकते हैं कि हमें कुछ कार्य आता नहीं, हमारे अंदर कमी है, लेकिन हम ये अपनी कमी अपने ऊपर ना मानकर दूसरे को दोष देते हैं, दूसरों में को बताते रहे कि ये इस वजह से हो रहा है, इस वजह से हो रहा है। ठीक है? राधा को खाना बनाना नहीं आता। नहीं आता, इसलिए वह हर किसी के खाने में खाने में कमियाँ कमियाँ निकालती है। निकालती है। निकालती है। ठीक बात है, ठीक बात है। नाच न जाने आँगन आँगन टेढ़ा। तो बच्चों ऐसे नीचे और भी तीन लोकोक्तियाँ दी गई हैं जिनके आपको अर्थ लिखने हैं और उनके वाक्य प्रयोग करने हैं। ये कार्य आप स्वयं करेंगे, आप अपनी अभ्यास पुस्तिका में सुंदर सुंदर अक्षरों में इस कार्य को पूर्ण कर लेंगे। तो पढ़ लेती हूँ एक बार मैं। मुँह में राम, बगल में छुरी, चोर चोर मौसेरे भाई, एक पंथ दो काज। तो बच्चों हमने यह अभ्यास कार्य पूर्ण कर लिया है। तो बच्चों आज हमने पाठ के माध्यम से जाना मुहावरे और लोकोक्तियों के विषय में। मुहावरे और लोकोक्तियां होती हैं जो अपने शाब्दिक अर्थ को ना बताकर एक विशेष व्यापक अर्थ को प्रस्तुत करते हैं। इनके प्रयोग के द्वारा हमारी भाषा पढ़ने में और लिखने में बहुत ही सुंदर और आकर्षक हो जाती है। आशा करती हूँ आपको पाठ अच्छे से समझ आया होगा। आप कोशिश करेंगे कि आप मुहावरे और लोकोक्तियों को याद कर लें। मिलते हैं अगली कक्षा में नए पाठ के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए। धन्यवाद।